तो दोस्तो अगर आप BSNL का SIM यूज़ करते है और आपका BSNL का SIM में incoming outgoing call बंद हो चुका है BSNL का mobile number निकालना चाते है तो कैसे निकाल सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में किलिया करने वाला हूँ दो तरीके बताने माला हूँ दोनों तरीका आपको यहाँ पर work करेगा चलिए यहाँ पर बात करते हैं पहले setting का बारे में तो इसके लिए क्या करना है आप जो भी smartphone यूज़ कर रहे है तो उस smartphone में जैसे आप यहाँ पर setting में जाते है और दोस्तों जैसे आप यहाँ पर सेटिंग में जाएगा तो सभी स्मार्टफोन में एक mobile network का option देखने मिलेगा उस mobile network पर क्लिक कर देना है और जैसे आप mobile network पर क्लिक किजेगा और जिसमें भी आपको यहाँ पर सीम लगा रहेगा वो सीम नमबर आपको यहाँ पर देखने मिलेगा उस पर आपको क्लिक कर देना है क्लिक करने में देखिए यहाँ पर सीम नेम और सीम नमबर यहाँ पर सो हो जाता है तो होता क्या है कि जो SIEM आप यूज़ कर रहे है BSN का SIEM यूज़ कीज़ेगा तो BSN लिखावन नजर आएगा और उसका जो मोबाइल नमबर है वो आपको SIEM नमबर में देखने को मिलेगा आप यहाँ से डारेट चेक आउट कर सकते हैं अगर यह option आपको यहाँ पर सून नहीं हो रहा है तो देन दूसरे option में 100% आप अपना मोबाइल नमबर निकाल सकते हैं इसके लिए simply क्या करना है डाइल पेट को open कर लेना है डाइल पेट को open करने के बाद आपको एक नमबर यहाँ पर डाइल करना है और वो नमबर लिखना है star 1 has यह आपको यहाँ पर लिखना है और लिखने के बाद आपको call पर click करना है running usd करेगा और उसके बाद आप यहाँ पर देखेगा जो भी आपका बेसनल नमबर है वो आपको यहाँ पर देखने मिलेगा और उस BSNL नमबर को आप यहाँ पर लिख के रख सकते हैं तो इस परकार से आप BSNL नमबर निकाल सकते हैं दो तरीके आपके पास है जो भी आपको यूज़ करना यूज़ कर सकते हैं चाहे आपका incoming, outgoing बंध हो गया हो फिर भी आप BSNL का SIM नमबर और mobile नमबर आप यहाँ पर निकाल सकते हैं तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके जरूर बताए